Dosto Aaj ham baat karenge ki aap apne computer me Hindi Font यानी कि kruti Dev Font को install kaise karenge. दोस्तों computer में क्या होता है कि Hindi Font यानी कि kruti Dev Font Pahle Se pre-installed नहीं होता है, इसको आपको अलग से install करना पड़ेगा। यदि आप जो है हिंदी में टाइपिंग करके लिखना चाहते हैं तो आपको अलग से kruti Dev Font यानी कि Hindi Font को install करना ही पड़ेगा, तभी आप जो है हिंदी में लिख पाएंगे। जैसे मैंने नोटपैड को खोला हुआ है, अभी मैं यहाँ पे टाइप करूँगा तो यहाँ पे इंग्लिश में टाइप होगा। यहाँ पे फॉर्मेट में जाके फॉन्ट में जाके यहाँ पे के प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे कहीं पर भी kruti Dev का फॉन्ट नहीं है, इसलिए मैं चाह के भी अपने कंप्यूटर में हिंदी में लिख नहीं सकूँगा जब तक मैं Hindi Font को install नहीं करूँगा। तो Hindi Font को install करने के लिए सबसे पहले आपको Hindi Font को डाउनलोड करना पड़ेगा, तभी आप जो है Hindi Font को install कर पाएंगे। तो डाउनलोड करने के लिए आपको करना क्या है दोस्तों, क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है और टाइप करना है kruti Dev Font डाउनलोड, ये लिख के आपको एंटर कर देना। उसके बाद जो भी आपको फर्स्ट लिंक दिखेगा उसी में आपको कर देना है click, Hindi typing dot info, इस लिंक पे आपको कर देना है क्लिक। उसके बाद यहाँ पे हिंदी का फॉन्ट जो है ये आ जाएगा। देखिए यहाँ पे आ गया है kruti Dev एक सौ, एक सौ नहीं, kruti Dev 10, kruti Dev 11, kruti Dev 12, इस तरह करके देखिए यहाँ पे कितना सारा फॉन्ट है। यदि आप यहाँ पे kruti Dev 10 को डाउनलोड करेंगे तो कुछ इस तरह लिखावट दिखेगा। यदि आप kruti Dev 11 को डाउनलोड करेंगे तो कुछ इस तरह लिखावट दिखेगा। इसी तरह यहाँ पे देखिए kruti Dev 13 में थोड़ा सा यहाँ पे इटैलिक है यानी कि टेढ़ा है। तो यहाँ पे आपको जो भी फॉन्ट पसंद आ रहा है उसे आप जो है डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। सबसे पॉपुलर kruti Dev 110 होता है। नीचे आएंगे तो 110 आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे दिखाते हैं आपको 110 में जाके, ठीक है। kruti Dev 110 सबसे पॉपुलर ये फॉन्ट है। kruti Dev 10 और kruti Dev 110 बहुत ज़्यादा लिखा जाता है। तो अब बात करते हैं कि मैंने यहाँ से फ़ॉन्ट को पसंद कर लिया कि मैं किस किस फ़ॉन्ट को install करना चाहता हूँ। तो उस फ़ॉन्ट को आपको करना क्या पड़ेगा, डाउनलोड करना पड़ेगा। तो डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे देखिए डाउनलोड लिखा हुआ है, कुछ नहीं करना है, डाउनलोड में बस क्लिक कर देना, ऐड आएगा तो उसे आपको क्लोज कर देना। उसके बाद जैसे एक मैंने 10 को डाउनलोड किया, 11 को मैं डाउनलोड करना चाहता हूँ तो बस क्लिक करना है। 12 को डाउनलोड करना चाहता हूँ तो ऐसे क्लिक करना है, ठीक है। जिसको भी डाउनलोड करना है क्लिक करते चले जाइए, इस तरह डाउनलोड अपने आप हो जाएगा। तो यहाँ पे जाके चेक करते हैं कि डाउनलोड हो रहा है या नहीं। तो देख सकते हैं मैंने कितना सारा यहाँ पे डाउनलोड किया, ठीक है, सारा यहाँ पे डाउनलोड हो गया है। kruti Dev यहाँ पे मैंने कुछ फॉन्ट kruti Dev का डाउनलोड कर लिया, ठीक है। तो अब इसको हमको install करना पड़ेगा कंप्यूटर में। डाउनलोड करने से काम नहीं चलेगा जब तक इसको हम install नहीं करेंगे। तो install करने के लिए करना क्या पड़ेगा कि जहाँ भी ये सेव हुआ रहेगा वहाँ से हमें कॉपी करना पड़ेगा। तो सेव पता ही है कि कहाँ पे होता है। माई कंप्यूटर को ओपन करेंगे और यहाँ पे लेफ्ट साइड में डाउनलोड का फोल्डर दिखेगा। डाउनलोड के फोल्डर में क्लिक कर देंगे तो जहाँ भी सेव हुआ रहेगा लेके हमें चला जाएगा। देखिए यहाँ पे दिखा रहा है kruti Dev हो गया दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, मैंने चार डाउनलोड किया है, ठीक है। इन्हीं चारों को मैं अपने कंप्यूटर में install करना चाहता हूँ। तो डाउनलोड हो गया। आप करेंगे क्या कि सभी को हम सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। चारों को मैंने सेलेक्ट कर लिया। आप जितना भी install करना चाहते हैं सभी को आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के बाद आपको करना क्या है, राइट क्लिक करके इसको कॉपी कर लेना है, ठीक है। कॉपी करने के बाद आपको करना क्या है, आप ध्यान से समझिए। अब मेन फंडा है, ठीक है, यहाँ आपको ध्यान से समझना। आपको करना क्या है, अपने कंप्यूटर का कंट्रोल पैनल को खोलना है। स्टार्ट में जाके या सर्च करेंगे कंट्रोल पैनल तो कंट्रोल पैनल खुल जाएगा। कंट्रोल पैनल को खोलने के बाद यहाँ पे हो सके आपका इस तरह दिखाए तो आपको घबराना नहीं है। कैटेगरी में क्लिक करके लार्ज आइकन में आप जैसा ही कर देंगे तो बड़ा बड़ा दिखने लगेगा। तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा फॉन्ट, तो इस फॉन्ट में आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद वेट करना है। जैसा ही आप फॉन्ट में क्लिक करेंगे तो आपके कंप्यूटर में जितना फॉन्ट प्री install रहेगा पहले से सारा यहाँ पे दिखा देगा। देख सकते हैं यहाँ पे सारा फॉन्ट दिखा रहा है। तो आपको करना क्या है कि जो फॉन्ट आपने वहाँ से कॉपी किया था उस फॉन्ट को यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना। पेस्ट करने के लिए कहीं पर भी खाली जगह आपको राइट क्लिक करके पेस्ट करना है, या आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल भी भी कर देंगे तो पेस्ट हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे install हो रहा है, ठीक है। तो install होने देते हैं। पांच फॉन्ट मैंने यहाँ पे install किया। अब हम अपने कीबोर्ड से के प्रेस करेंगे तो kruti Dev का जितना भी फॉन्ट रहेगा सारा आने लगेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको install किया था, kruti Dev दस हो गया, ग्यारह हो गया, बारह हो गया, तेरह हो गया, चौदह हो गया। मैंने चार यहाँ पे install किया तो चारों यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब मैं जाता हूँ नोटपैड में, उसके बाद install हो गया, यही होता है install. install यहाँ पे हो गया, यानी कि यहाँ पे कंट्रोल पैनल का जो फॉन्ट था यहाँ पे प्री install पहले से, इसमें जो मैंने install किया, देखिए ये सारा मैंने install किया यहाँ पे दस से लेके चौदह तक, यानी कि पाँच मैंने install किया, पांचों यहाँ पे दिखा दिया, यानी कि install सक्सेसफुल हो गया। अब मैं वर्ड खोलूँगा, एक्सेल खोलूँगा, पावर पॉइंट खोलूँगा या नोटपैड खोलूँगा और वहाँ पे जाके लिखूँगा तो अब लिखाने लगेगा हिंदी में। देखिए फॉर्मेट में जाते हैं, फॉन्ट में जाते हैं और यहाँ पे देखिए kruti Dev का फॉन्ट आ गया। आप के प्रेस करेंगे तो kruti Dev आ जाएगा, ठीक है। तो मैंने के प्रेस किया, देखिए यहाँ पे आ गया, दस वाला आ गया, ग्यारह वाला आ गया, बारह वाला आ गया, तेरह वाला और चौदह वाला। तब मैं जिसमें लिखना चाहता हूँ, जैसे मैं लिखना चाहता हूँ ग्यारह वाला में लिखना चाहता हूँ, ठीक है, तो इसमें कर देते हैं और फॉन्ट को थोड़ा हम बड़ा कर देते हैं और ओके कर देते हैं। अब मैं यहाँ पे टाइप करूँगा, जैसे मैं लिखता हूँ मेरा नाम उमेश कुमार कुमार है, ठीक है। देखिए यहाँ पे हिंदी में टाइप होने लगा। तो आपको हिंदी टाइपिंग आना चाहिए तभी आप जो है हिंदी में लिख पाएंगे, वरना नहीं लिख पाएंगे, गलत गलत लिखने लगेंगे। तो यदि आप ये हिंदी टाइपिंग सीखना चाहते हैं, मैंने इसका अलग से वीडियो बना दिया है, आप मेरे चैनल पे जाइए टाइपिंग वाले प्लेलिस्ट में, वहाँ पे लेसन वाइज करके मैंने सिखाया है टाइपिंग को, हिंदी टाइपिंग बहुत ही बढ़िया तरीके से सिखाया है। आप मात्र सात से आठ दिनों में हिंदी टाइपिंग को सीख जाएंगे। तो आप उन वीडियो को देख लीजिए, ठीक है। इस वीडियो का टॉपिक है कि कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग install कैसे करेंगे, जो मैंने आपको एकदम स्टेप बाय स्टेप बहुत ही अच्छे तरीके से समझा दिया। तो यहाँ पे install हो गया और मैंने लिख के भी दिखा दिया। अब आप अपने कंप्यूटर का किसी भी चीज़ को खोलेंगे, वर्ड खोलेंगे, एक्सेल खोलेंगे, पावर पॉइंट खोलेंगे, नोटपैड खोलेंगे, हर जगह फॉन्ट का तो ऑप्शन आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। तो फॉन्ट में जाके आप जो है kruti Dev को कर देंगे, के प्रेस करेंगे तो के वाला सारा दिखाने लगेगा। तो kruti Dev जैसा ही आएगा, जो भी आपने install किया हुआ रहेगा, जो भी आपको अच्छा लगे उस फॉन्ट में करके आपको ओके कर देना है और लिखने लगना है, तो आपका हिंदी लिखाने लगेगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पे समाप्त कर देते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए दोस्तों। और यदि आपका कोई भी सवाल हो कंप्यूटर से रिलेटेड तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना सवाल पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं आपको हंड्रेड परसेंट जवाब दूंगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind दोस्तों।